जय हिंद दोस्तों, welcome back to Army Boy YouTube channel. आज हम आर्मी सामान्य ज्ञान में संविधान के टॉप 51 मिक्सी प्रश्नों का टेस्ट लगाएंगे, जो कि आपके आर्मी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। संविधान की क्लास नंबर दो होगी, जिसमें प्रश्नों की संख्या इक्यावन रहेगी और आपके लिए जो टारगेट रहेगा 40 प्लस का आपके लिए टारगेट रहेगा। रोजाना सुबह 11 बजे हमारी ये लाइव क्लास होती है, तो रोज सुबह 11 बजे हमारे साथ जुड़ जाएं। और आज के जो इक्यावन क्वेश्चन रहेंगे ये बहुत ही शानदार प्रश्न रहेंगे, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, धन विधेयक किस सदन में पेश किया जाता है? जो मनी बिल होता है या फिर धन विधेयक होता है, इसे किस सदन में पेश किया जाता है? जल्दी से सही आंसर बताएं। तो ऑप्शन नंबर बी जो भी बता रहे हैं, केवल लोकसभा में। जो धन विधेयक होता है उसे केवल लोकसभा में जो है पेश किया जाता है। क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने है, संसद इन्हें मिलाकर बनती है। जो पार्लियामेंट होती है इन्हें, ये जो पार्लियामेंट आपकी होती है यह आपकी किनको मिलाकर बनती है? जल्दी से सही आंसर बताइए। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर रहेगा, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा, इन सभी को मिलाकर आपकी संसद या फिर भारत की पार्लियामेंट बनती है। और जब तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा, वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। याद रखें, कभी-कभी आपको ऑप्शन में जो और दो ऑप्शन भी देखने को मिल सकते हैं, लोकसभा और राज्यसभा। क्वेश्चन नंबर तीन है, संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम अवधि कितने समय की होती है? जो संसद के दो सत्र होते हैं उनके बीच मैक्सिमम पीरियड या अधिकतम अवधि होती है वो कितने माह की होती है? जल्दी से सही आंसर बताएं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर रहेगा, छह माह की होती है। क्वेश्चन नंबर चार आपके सामने है, अविश्वास प्रस्ताव में स्थानांतरित किया गया है। अविश्वास प्रस्ताव जो है इसे स्थानांतरित किया गया है केवल राज्यसभा में, केवल लोकसभा में, केवल विधानसभा में, इनमें से कोई नहीं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में यहां से क्वेश्चन बन के आता है। तो जो अविश्वास प्रस्ताव होता है ये केवल आपका लोकसभा में जाता है। क्वेश्चन नंबर पांच आपके सामने है, लोकसभा में बहुमत के लिए कितनी सीटों की आवश्यकता होती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लोकसभा में बहुमत के लिए कितने सीटों की आवश्यकता होती है? जल्दी से सही आंसर बताएं।
तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, दो सौ बहत्तर सीटों की आवश्यकता होती है बहुमत के लिए। यानी अगर आपको इंडिया में या भारत में सरकार बनानी हो तो लोकसभा के लिए आपको जो है दो सौ बहत्तर सीटें चाहिए। क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने है, संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता कौन करता है? जो संसद के संयुक्त सत्र होता है उसकी अध्यक्षता कौन करता है? जल्दी से सही आंसर बताएं। सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है ये संसद के संयुक्त सत्र जो होता है उसकी अध्यक्षता करता है। संयुक्त सत्र आपका होता है, इसमें आपके दोनों सदन बुलाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सात आपके सामने है, अविश्वास प्रस्ताव को पारित करने के लिए विरोधी दल के पास कम से कम कितने सदस्य होने चाहिए? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपके पिछले साल पूछा गया था और बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन क्वेश्चन में रहा था। जो अविश्वास प्रस्ताव होता है उसके लिए, ठीक है, उसको पारित करने के लिए जो है जो विरोधी दल होता है उसे कम से कम कितने सदस्य होने चाहिए? ऑप्शन में कंफ्यूजन करा था तो इसका सही आंसर रहेगा पचास सदस्य कम से कम आपके पास होने चाहिए। क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने है, लोकसभा में कौन सा समय जीरो काल माना जाता है? ये क्वेश्चन आपका अट्ठाईस फरवरी वाले एग्जाम में पूछा गया था, तो बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, जल्दी से सही आंसर बताइए। लोकसभा में जो जीरो काल या जीरो आवर जो होता है आपका इंडियन पार्लियामेंट में, वो टाइम आपका होता है दोपहर के बारह से एक बजे का, या फिर ऑप्शन में आपको पीएम भी देखने को मिल सकता है। क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने है, माफ करें नौ आपके सामने है, लोकसभा के सत्र से संबंधित निम्न में से क्या सही नहीं है? लोकसभा के सत्र से संबंधित इनमें से कौन सा नहीं है? तो सही आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर रहेगा, बजट सत्र, मानसून सत्र और शीतकालीन सत्र। ये तीन सत्र आपके जो होते हैं एक साल में आपके तीन सत्र होते हैं। आपका एक बजट सत्र होता है, दूसरा आपका होता है मानसून सत्र और सबसे लास्ट आपका होता है शीतकालीन सत्र, और आपका ग्रीष्मकालीन सत्र नहीं होता। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, संसद की प्रत्येक बैठक का पहला काल जो पहला घंटा होता है कहलाता है। जो संसद की जो बैठक होती है उसका पहला घंटा जो होता है उसे क्या कहा जाता है? जल्दी से सही आंसर बताइए।
सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, प्रश्न काल कहा जाता है। जो संसद का पहला घंटा होता है उसे प्रश्न काल कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 11 है, भारत के संसद भवन की परिकल्पना किसने की थी? भारत के संसद की या संसद भवन की परिकल्पना किसने करी थी? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से सही आंसर बताइए। अगर बात आती है परिकल्पना की तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर रहेगा हर्बर्ट बेकर। हर्बर्ट बेकर ने जो है इसकी परिकल्पना करी थी और इसे बनाया किसने था? ऑप्शन आपके सामने है, इन ऑप्शन में ही एक सही आंसर आपका रहेगा जो कि आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 12 आपके सामने है, किस वर्ष लोकसभा के वर्तमान सदस्यों की संख्या अपरिवर्तनीय बनी रहेगी? यानी किस सन तक जो है जो लोकसभा के सदस्य हैं उनकी संख्या नियमित रहेगी, उस सन के बाद जो है इनकी संख्या परिवर्तित होकर अधिक हो जाएगी। तो सही आंसर रहेगा 2026, यानी 2026 के बाद जो है जो आपके लोकसभा की सीटें कितनी हैं वो आगे आपको बताऊंगा, इनकी संख्या जो है बढ़ के अधिक हो जाएगी, यानी इनकी संख्या बढ़ जाएगी। क्वेश्चन नंबर 13 आपके सामने है, लोकसभा में शून्यकाल की सर्वाधिक समय सीमा क्या हो सकती है? लोकसभा में जो शून्यकाल होता है 12 से 1 के बीच, उसकी सर्वाधिक सीमा अवधि कितनी हो सकती है? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से सही आंसर बताइए। तो ऑप्शन नंबर बी से आंसर रहेगा 1 घंटे की अवधि आपकी अधिक से अधिक हो सकती है। क्वेश्चन नंबर 14 है, भारत का कौन सा राष्ट्रपति अविवाहित था? यानी आपको बताना है भारत का एकमात्र कौन सा राष्ट्रपति था जो अविवाहित था? तो सही आंसर रहेगा एपीजे अब्दुल कलाम। एपीजे अब्दुल कलाम जो है शादी नहीं करी थी, तो एकमात्र राष्ट्रपति थे जो तो अनमैरिड थे। क्वेश्चन नंबर 15 है, भारत के उपराष्ट्रपति के चुनाव में कौन मतदान करता है? जो भारत के उपराष्ट्रपति होता है उसके चुनाव के लिए कौन मतदान करता है, यानी कौन वोटिंग करता है? सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, लोकसभा और राज्यसभा के दोनों सदस्य। लोकसभा और राज्यसभा के दोनों सदस्य जो होते हैं उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए वोटिंग करते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 है, किस राष्ट्रपति ने दो कार्यकाल तक कार्य किया था? यानी क्वेश्चन सिंपल सा है, ऐसा कौन सा राष्ट्रपति था जो दो बार राष्ट्रपति बना था? तो आप सभी का सही आंसर आया है option number A, Rajendra Prasad. Doctor Rajendra Prasad जो थे ये एकमात्र राष्ट्रपति हैं जो दो बार राष्ट्रपति चुने गए हैं, या, या फिर कह सकते हैं सबसे अधिक समय के लिए राष्ट्रपति चुने गए थे।
क्वेश्चन नंबर सत्रह आपके सामने है, पहले सिख राष्ट्रपति कौन थे? पहले सिख राष्ट्रपति कौन थे? जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। यहाँ पर क्या सिख पूछा हुआ है, ठीक है, यहाँ सही कर लें, आपका सिख पूछा गया यानी सरदार, पहले सरदार राष्ट्रपति कौन से? सही आंसर रहेगा option number B Giani Zail Singh जो थे ये पहले सिख राष्ट्रपति थे। क्वेश्चन नंबर अठारह है, राष्ट्रपति के त्याग पत्र या फिर मृत्यु की स्थिति में राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है। अगर राष्ट्रपति अगना त्याग पत्र दे दे या फिर राष्ट्रपति की मृत्यु हो जाए तो कौन सा व्यक्ति जो है, इनमें से कौन सा व्यक्ति जो है वो राष्ट्रपति बन सकता है? केवल छह माह के लिए, ठीक है, केवल छह माह के लिए। सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी उपराष्ट्रपति जो है राष्ट्रपति की त्यागपत्र या फिर मृत्यु के बाद जो है केवल छह माह तक जो है राष्ट्रपति बन सकता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग प्रस्ताव किस सदन में पेश किया जा सकता है? आपको पता होना चाहिए राष्ट्रपति पर भी जो है महाभियोग लगाया जा सकता है। इसे जो है सदन के या संसद के किस सदन में पेश किया जा सकता है? तो सदन के किसी भी सदन में यानी लोकसभा या राज्यसभा में किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर बीस है, भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर बताइए। भारत के पहले उप मुख्य मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? सही आंसर रहेगा option number D doctor Zakir Hussain जो थे पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, उन्नीस सौ पचहत्तर के आपातकाल के दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन थे? जब भारत में इमरजेंसी लगी थी नाइनटीन फिफ्टी सेवन में, उस समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? जल्दी से सही आंसर बताइए। सही आंसर रहेगा option number C Fakhruddin Ali Ahmed. Fakhruddin Ali Ahmed जो थे ये उन्नीस सौ पचहत्तर के आपातकाल के दौरान भारत के राष्ट्रपति थे। क्वेश्चन नंबर बाईस है, अपराधों में सजा प्राप्त अपराधियों को क्षमादान देने का अधिकार किसके पास होता है? यानी अगर कोई व्यक्ति है उसने कोई सजा, ठीक है, कोई अपराध करे यानी किसी का मर्डर कर दिया गया है, उसे जो है फांसी की सजा सुनाई गई है, उस फांसी की सजा को जो है कौन क्षमा कर सकता है? ये क्वेश्चन इसलिए पूछ रहा हूँ, वर्तमान में आपकी एक महिला थी, भारत की पहली महिला थी जिसे फांसी की सजा सुनाई गई थी, जिसे पहली फांसी फांसी आपकी हो गई। आपको उसका नाम कमेंट करके बताना है। ये महिला थी, इसने अपने पूरे परिवार की जो है, ठीक है, कुल्हाड़ी से हत्या कर दी थी, ठीक है। उसके बेटे ने जो है राष्ट्रपति को, ठीक है, याद रखें राष्ट्रपति को जो है क्या लिखी थी, चिट्ठी लिखी थी कि मेरी माता को जो है क्षमा कर दो, ठीक है, क्षमा कर दो तो उनकी जो सजा है उसे माफ कर दिया जाए। तो सही आंसर रहेगा राष्ट्रपति। और आपको उस औरत का नाम बताना है, उस औरत का नाम क्या था। क्वेश्चन नंबर तेईस है, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संसद की दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है? तो सही आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जो होता है ये सदन के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाता है और उसकी अध्यक्षता जो करता है लोकसभा का स्पीकर आपका करता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, राष्ट्रपति पर किस अनुच्छेद के तहत महाभियोग लगाया जा सकता है? जो राष्ट्रपति होता है उससे किस आर्टिकल द्वारा जो है महाभियोग लगाया जा सकता है? तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद इकसठ के तहत जो है राष्ट्रपति पर भी महाभियोग लगाया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, हाल ही के एग्जाम में पूछा गया, राज्यसभा में सबसे अधिक सदस्यों की संख्या किस राज्य से है? राज्यसभा में सबसे अधिक सदस्यों की संख्या किस राज्य से है? सही आंसर रहेगा option number D, Uttar Pradesh में राज्यसभा या फिर लोकसभा दोनों की सबसे अधिक जनसंख्या है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, भारत के राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? जो भारत का राष्ट्रपति होता है उसे शपथ कौन दिलाता है? जल्दी से सही आंसर बताइए, सही आंसर क्या रहेगा? तो भारत का जो राष्ट्रपति होता है उसे कौन शपथ दिलाता है? महान्याय, माफ करें, मुख्य न्यायाधीश, ऑप्शन नंबर सी सही कर लें, मुख्य न्यायाधीश जो होता है ये भारत के राष्ट्रपति को शपथ दिलाता है। और अब तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा है, वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें अपने सभी दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ये आपका फ्री में हो जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? जल्दी से सही आंसर बताइए। Who was the first president of India? तो पहले प्रेसिडेंट पूछा जाए तो सही आंसर रहेगा option number B Rajendra Prasad जो थे पहले राष्ट्रपति थे। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है जो कि हाल ही के एग्जाम ट्रेडमैन में पूछा गया, एक नंबर वाले एग्जाम में पूछा गया था और आगे भी पूछा जाएगा। भारत के दूसरे राष्ट्रपति कौन थे? तो सेकंड प्रेसिडेंट आपके पूछे हुए हैं इंडिया के, सही आंसर रहेगा सर्वपल्ली राधाकृष्णन। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी? First women president of India, जल्दी से सही आंसर बताइए।
सही आंसर रहेगा option number B, Pratibha Patil ji थे पहली राष्ट्रपति थी। इंदिरा गांधी जी थी पहली क्या थी? प्रधानमंत्री थी। क्वेश्चन नंबर तीस है, राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के तहत राज्य में आपातकाल की घोषणा कर सकता है? जो राष्ट्रपति होता है इसके पास तीन आपकी आपातकाल होती हैं, तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ। ये तीनों आप, आपकी इमरजेंसी कह सकते हैं या फिर आपातकाल कह सकते हैं। इसमें से राज्य में कौन लगाई जाती है? तीन सौ छप्पन राज्य में लगाई जाती है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, भारत के पहले उपराष्ट्रपति कौन थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत के पहले उपराष्ट्रपति कौन थे? First vice president India. सही आंसर रहेगा option number B, doctor Radhakrishnan. Doctor Radhakrishnan ji ने पहले उपराष्ट्रपति थे। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, उपराष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे देता है? जो उपराष्ट्रपति होता है यह अपना त्याग पत्र किसे सौंपता है? तो सही आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति को सौंपता है। क्वेश्चन नंबर तैतीस है, उपराष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष होता है? जो उपराष्ट्रपति होता है उसका कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, पाँच साल का होता है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, उपराष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी आवश्यक है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन को अभी नोट कर लें। उपराष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? पैंतीस वर्ष आयु होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर पैंतीस आपके सामने है, राज्यपाल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? जो राज्यपाल होता है इसे किसके द्वारा चुना जाता है या फिर किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रपति। राष्ट्रपति द्वारा जो है राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है। और चैनल को सब्सक्राइब भी अभी कर लें। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, राष्ट्र राज्यपाल अपना त्याग पत्र किसे सौंपता है? जो आपका रिजाइन लेटर जो होता है, ठीक है, रिजाइन करता है जब भी राष्ट्र राज्यपाल जो है ये किसे अपना जो रिजाइन लेटर होता है किसे सौंपता है? राष्ट्रपति रा, राष्ट्रपति को सौंपता है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस आपके सामने है, राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी आवश्यक है? मिनिमम एज पूछी हुई है राज्यपाल के लिए यानी गवर्नर के लिए कितनी होनी चाहिए? सही आंसर क्या रहेगा?
तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर रहेगा, 35 वर्ष आयु होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 38 है, भारतीय संसद का उच्च सदन किसे कहा जाता है? अब सिंपल से क्वेश्चन है, याद रखें जब भी मैं आपको 50 या 40 क्वेश्चन करवाऊंगा उसमें आपके 20 क्वेश्चन जो होंगे आपके हार्ड लेवल के होंगे और 20 क्वेश्चन जो आपके नॉर्मल लेवल के होंगे जो आपके हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो सही आंसर क्या रहेगा? उच्च सदन जो है आप, आपका अपर हाउस जो होता है ये आपका राज्यसभा होता है। क्वेश्चन नंबर 39 है, राज्यसभा सदस्य का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? जो राज्यसभा का सदस्य होता है उसका कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? 6 साल का होता है। और राज्यसभा का सदस्य जो होता है, ठीक है, अध्यक्ष जो होता है ये आपका उपराष्ट्रपति होता है, पर उपराष्ट्रपति का कार्यकाल 5 वर्ष का होता है। क्वेश्चन नंबर 41 है, राज्यसभा सदस्यों की कुल संख्या कितनी होती है? जो राज्यसभा के सदस्य होते हैं इनकी टोटल नंबर बताने हैं कितने होते हैं। तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी 250 टोटल या फिर कुल संख्या होती है राज्यसभा सदस्यों की। और मैक्सिमम जो भरी जाती है, ठीक है, हर बार या फिर हर चुनावों में जो भरी जाती है 245 आपकी भरी जाती है। क्वेश्चन नंबर 41 है, राज्यसभा का अध्यक्ष कौन होता है? राज्यसभा का अध्यक्ष कौन होता है? बता चुका हूं, जो चेयरमैन होता है राज्यसभा का कौन होता है? भारत का उपराष्ट्रपति होता है। क्वेश्चन नंबर 42 है, राज्यसभा का पहला अध्यक्ष कौन था? फर्स्ट प्रेसिडेंट पूछे हुए हैं राज्यसभा के। जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। तो जो भी ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं एस राधाकृष्ण या फिर डॉक्टर एस राधा सर्वपल्ली राधाकृष्ण जो थे ये पहले अध्यक्ष थे राज्यसभा के। क्वेश्चन नंबर 43 है, राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्यों को नॉमिनेट कर सकता है? जो राष्ट्रपति होता है ये राज्यसभा में कितने सदस्यों को नॉमिनेट कर सकता है? जल्दी से सही आंसर बताएं। सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी 12 सदस्यों को नॉमिनेट कर सकता है। क्वेश्चन नंबर 44 है, इनमें से कौन सा एक स्थायी सदन है? परमानेंट हाउस आपको बताना है इनमें से कौन सा है? लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा या इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, जो राज्यसभा होती है या आपकी स्थायी सदस्य होता है, ठीक है, स्थायी सदन होता है जिसे कभी भी भंग नहीं किया जा सकता। और साथ में आप क्या अगर विधान परिषद भी पूछ ले तो इनका भी कार्यकाल, विधान परिषद का भी कार्यकाल 6 वर्ष होता है और इन्हें भी भंग नहीं किया जा सकता। क्वेश्चन नंबर 45 है, राज्यसभा सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी आवश्यक है? जो राज्यसभा के सदस्य होते हैं उनके लिए न्यूनतम आयु कितनी यानी मिनिमम, मिनिमम एज कितनी होती है?
सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, तीस वर्ष होती है। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, संसद का निचला या फिर निम्न सदन या फिर जिसे हम लोअर हाउस कहते हैं किसे कहा जाता है? पार्लियामेंट का लोअर हाउस किसे कहा जाता है? सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, लोकसभा को संसद का निम्न सदन कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, लोकसभा सदस्य का कार्यकाल होता है, जो लोकसभा कार्यकाल होता है वो कितना होता है? पाँच साल का होता है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, लोकसभा सदस्यों की कुल संख्या कितनी होती है? अब थोड़ी सा ध्यान से सुने, जो लोकसभा की कुल संख्या होती है वो कितनी होती है? पाँच सौ बावन आपकी होती है। और वर्तमान में या फिर बात करूं हर बार बढ़ी कितनी जाती है? पाँच सौ पैंतालीस भरी जाती है। तो एक ऑप्शन आपको देखने को भी मिल सकता है। क्वेश्चन नंबर उनचास है, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? Who was the first speaker of Lok Sabha? सही आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर रहेगा जीबी मावलंकर। जीबी मावलंकर जो थे लोकसभा के पहले अध्यक्ष थे। क्वेश्चन नंबर पचास है, राष्ट्रपति लोकसभा में कितने सदस्य नॉमिनेट कर सकता है? अगर बात आए राज्यसभा की दो सदस्य, बात आए लोकसभा की तो दो सदस्य जो है ठीक है बारह और दो सदस्य जो है नॉमिनेट कर सकता है, तो दो इसका सही आंसर रहेगा। अब एक क्वेश्चन आपके लिए आता है, लोकसभा सदस्य या फिर अध्यक्ष बनने के लिए न्यूनतम आयु होनी चाहिए। लोकसभा सदस्य या फिर अध्यक्ष बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? बीस साल, पच्चीस साल, तीस साल या फिर पैंतीस साल, ये कमेंट करके आपको बताना है। अब जल्दी से सभी जो है जय हिंद जय भारत कमेंट में लिखते हैं। और अब तक आप वीडियो को लाइक नहीं करा, वीडियो को लाइक कर दे, वीडियो को शेयर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। और जल्दी से अपना स्कोर बताएं, पचास में से आपके कितने सही थे। जिसके भी चालीस से अधिक सही थे उनको बहुत अच्छा। बाकी आपने तैयारी अच्छे से करें, आपकी सिलेक्शन है अट्ठाईस मार्च वाले एग्जाम में हो जाएगी या फिर आपकी अप्रैल में आपके एग्जाम में हो जाएगी या फिर मई मंथ में कंफर्म हो जाएगी। बाकी अपना ध्यान रखिए, अपने घर वालों का ध्यान रखिए। जय हिंद, वंदे।